कमरा खोलते ही चंपा की दृष्टि कोने में धरी उस अमंगली मूर्ति पर पड़ी। भगवती ने बार बार उससे अनुरोध किया था कि घर पहुंचते ही वो उस मूर्ति को किसी जंगल में फिंकवा दे। जब से भवाली आई हूँ कई बार उस मुंहजली मूर्त को सपने में देख चुकी हूँ। चंपा, कल फिर रात को उसे देखा कि जूही हाथ में उसे लिए खड़ी है, कह रही है, मम्मी तुम बहुत दिन इसे रख चुकी हो, अब मैं इसे ले जा रही हूँ, जाते ही फेंक देना बेटी। किंतु उस मूर्ति में तो जैसे चंपा के प्राण बसे थे। फेंकेगी नहीं, मम्मी के आने से पहले मिनी के स्टोर रूम में कहीं छिपा आएगी। भगवती का शून्य पलंग देखकर एक क्षण को उसे माँ की स्मृति विह्वल कर उठी। डॉक्टरनी होना भी जीवन का कैसा विचित्र अभिशाप है। माँ के फेफड़े की चित्र लिपि को उसने ठीक ठाक ही पढ़ लिया था। मृत्यु कभी भी उसे पलक झपकते ही अपने साथ खींच सकती थी। दीदी आप नहा लें, खाना ठंडा हो जाएगा, चांदमनी ने कहा तो वो चौंक गई। वो भूली गई थी कि कोने में खड़ी चांदमनी उसे एकटक देख रही है। गीली पलकों को आंचल से पोंछकर उसने हंसने की चेष्टा की। न जाने आज आंख में कितना कोयला चला गया है री। चांदमनी, मैं तो भूली गई थी कि अभी नहाना है। मैं जब तक नहाकर आती हूँ तू चटपट कमरे को झाड़ ले। बड़ी देर तक नहाती रही थी वो, पर फिर भी जैसे सिर से लपटें निकल रही थी। इस सूने बंगले में अब उसे एक लंबी अनिश्चित अवधि तक अकेले ही रहना होगा। मिनी के शर्तनामे की अवधि एक महीने में ही समाप्त हो जाएगी। उसकी बातों से लगता था कि वो भी फिर यहाँ नहीं रहेगी। गुसलखाने के एकांत में सहसा उसकी असहाय विवशता सिसकियों में फूट पड़ी। नग्न घुटनों में सिर रखकर वो देर तक सिसकती रही। बाहर कमरा झाड़ती चांदमनी मीठी दबी आवाज़ में गा रही थी। कैसे विचित्र स्वर में गाते थे ये संथाल। दांतों से दबाकर अपनी मीठी आवाज़ को जैसे वे और भी मीठा बना लेते हैं। दांतों के बीच दबाई गई झंकृत पहाड़ी बीड़ें किसी झनझन चंपा को सहसा ठंडी बयार सी सुशीतल लगी। चंपा की आंखें अकारण ही भर आईं। उसे क्या जीवन भर कच्ची सड़क पर चलना होगा? संथाल की भांति क्या वो भी मनी मन रोती रहेगी? दीदी जल्दी आइए, बड़ी कोठी की रानी माँ आई हैं। चांदमनी ने गुसलखाने की दरार से मुंह सटाकर सूचना दी तो वो हड़बड़ा गई। निश्चय ही उसकी आंखें अब भी लाल होंगी। किसी मूर्ख भावुक किशोरी की भांति कब से वो सिसक रही थी। क्या कहेगी मिसेस सेनगुप्त? उसे देखते ही उठकर उसने चंपा के दोनों ठंडे हाथ थाम लिए। तुम भी कहोगे कि आते ही बुलाने आ गई। अभी अभी पता लगा कि तुम आ गई हो। क्षमा करना बेटी, विपत्ति में पड़कर ही तुम्हें असमय बुलाने आई हूँ। कमलेश्वरी भी शायद नहा धोकर सीधी चली आ रही थी। सद्य स्नात केशराशि पीठ पर बिखरी थी। तांत की साड़ी का आंचल भी बालों से टपक रहे जल बिंदु निपात से एकदम भीग गया था। सुंदर चेहरे पर नित्य की स्निग्ध हंसी थी।
किसी की तबीयत खराब हो गई है क्या? चंपा ने कुर्सी खींच दी। आप बैठिए ना। नहीं बेटी। एक लंबी सांस खींचकर कमलेश्वरी ने कुर्सी का हत्था पकड़ा और दर्जन भर सोने की चूड़ियाँ एक साथ ही नीचे सरक कुर्सी के काट से टकरा कर झंझना उठी। तुम्हें साथ लेकर ही जाऊंगी। वो तो मयूरी ही तुम्हें लेने आ रही थी, मैंने ही रोक दिया। पता नहीं क्या उल्टा सीधा बकाएगी। कहने लगी, माँ अभी जाकर डॉक्टर जोशी को ले आओ, मुझे उनसे कुछ काम है। मैंने बहुत पूछा कैसा काम है री, पर बताती ही नहीं। मुझे तो न जाने कैसा डर लग रहा है बेटी। मैंने गर्भ में उसे रखा अवश्य है, पर आज तक उसकी एक बात भी नहीं समझ पाई। उस लड़की के सभी काम निराले होते हैं। इस बार अपने साथ अपनी एक दोस्त को भी लाई है, उसी की तबीयत के बारे में शायद तुमसे कुछ पूछना चाहती है। मैंने तो कहा भी, इतना बड़ा दिल्ली शहर छोड़कर तेरी दोस्त यहाँ राय लेने क्यों आई है री? तुम एक बार चलकर देख लो तो मैं निश्चिंत हो जाऊँ। चलिए। चंपा ने बैग उठाकर चांदमनी को थमा दिया। जा इसे कार में रखा। मिनी से कहना मैं मरीज देखने बड़ी कोठी गई हूँ। खाना जो मेज पे लगा है दीदी। अरे तेरी दीदी आज वहीं खा लेगी, घबराती क्यों है? हंसकर कमलेश्वरी ने चंपा का हाथ पकड़ लिया। फिर चांदमनी के जाते ही वो ठिठक कर खड़ी हो गई। बेटी, मुझे लगता है अपनी दोस्त का बहाना बना मयूरी स्वयं अपने को दिखाना चाहती है। कोई भी ऐसी बात हो तो मुझसे मत छिपाना चंपा। किसी पीड़ित पशु की सी उस दृष्टि को देखकर चंपा सहम गई। जितनी बार वो बड़ी कोठी गई थी उतनी बार एक अजीब दहशत उसे सहमा उठती थी। लगता था वो किसी ऐसे रहस्यमय भुतहे महल में पहुंच गई है जहां का एक भी व्यक्ति सहज स्वाभाविक रूप से मानवीय नहीं है। भयावह मर्दानी खुदू, लखनऊ के मिट्टी के खिलौने सा अचल दरबान, खलनायक सा सेनगुप्त, फिल्मी तारिका सी मयूरी और मूक चित्रों के युग की स्मृति चिन्ह सी सुंदरी कमलेश्वरी। यहाँ तक कि सीढ़ियों पर चढ़ने लगती तो अदृश्य छिद्रों से आती सुगंधित नशीली बयार में भी उसे किसी पारलौकिक बाजीगरी का आभास होता। ऐसी सुगंध जो पल भर में उसे अभिभूत कर दूसरे ही क्षण चकरखिन्नी खिला देती थी। कार का शब्द सुनते ही मयूरी भाग कर आ गई। हाय डॉक्टर, कई दिनों से मैं तुम्हारा इंतजार कर रही थी। चंपा का हाथ पकड़कर फिर वो ऐसे सीढ़ियाँ चढ़ने लगी जैसे किसी बालिका को उसकी बिछुड़ी हमजोली मिल गई हो। ऐसा कॉम्प्लेक्शन कैसे है जी तुम्हारा? डॉक्टर एक बात कहूँ? वो सहसा सीढ़ी पर ही धमक कर खड़ी हो गई। देश विदेश बहुत घूमी हूँ, पर एक सुंदरी डॉक्टरनी देखने का अवसर जीवन में पहली बार मिला है। आमतौर पर डॉक्टरनियाँ जैसी खूसट होती हैं, बस पूछिए मत। तुम्हारे मेल पेशेंट्स तो तुम्हारा चेहरा देखकर ही रोग मुक्त हो जाते होंगे, क्यों?
चुप कर। कमलेश्वरी की धमक को सुनकर भी अनसुनी करके वो हंस हंस कर चंपा को ऐसे छेड़ने लगी जैसे वो उसकी 2 दिन की ताजी भाभी हो। और क्या मैं झूठ बोल रही हूँ? इनके अस्पताल का पूरा स्टाफ ही सुना है इन्हें सुचित्रा सेन कहकर पुकारता है, है ना डॉक्टर जोशी? अरे मानेगी कि नहीं? कमलेश्वरी सीढ़ियाँ चढ़ती हाँफने लगी थी। एक तो बेचारी उतनी लंबी यात्रा से भूखी प्यासी तेरी दोस्त को देखने चली आई, उस पर तू उसका दिमाग चाटे चली जा रही है। जा जल्दी से रिनी को दिखाकर खाने के कमरे में ले आ, मैं नाश्ता लगवाती हूँ। आइए डॉक्टर जोशी। हंसकर मयूरी ने अपने कमरे का द्वार खोल दिया। आपकी मरीज कहाँ है? चंपा कमरे में पहुंचकर भी खड़ी ही रही। अरे बैठो यार। मयूरी ने कुर्सी खींच दी और लपक कर द्वार बंद कर दिया। इस घर में जरा भी प्राइवेसी नहीं है डॉक्टर, जब देखो एक आध नौकरानी सिर पर चमगादड़ सी मंडराती ही रहती है। आपकी मरीज कहाँ है मिस सेनगुप्त? चंपा के कठोर स्वर में पूछे गए प्रश्न ने पल भर को उस उद्दंड मुखरा लड़की को जैसे गूंगी बना दिया। मरीज की बात बाद में होगी, वो खिसियाई सी हंसी हंसकर कहने लगी। पहले आपको उसकी केस हिस्ट्री बता दूं। हम दोनों एक ही वर्किंग हॉस्टल में रहती हैं। वैसे तो दिल्ली में भी सब सुविधाएं हैं। दोनों सुडौल टांगें कुर्सी पर ही उठाकर मयूरी ऐसी तेजी के साथ से नाखून कुतरने लगी कि चंपा को भय लगने लगा कहीं वो अपनी पतली उंगलियों को भी न कुतर डाले। पर दिल्ली में बेचारी डेलिकेट फील कर रही थी। सब उसे जानते हैं, अभी किसी को कानों कान खबर नहीं हुई है। वहाँ के एक प्रसिद्ध होटल में कैबरे नर्तकी है रिनी। इसी से नौकरी और उसकी वर्तमान अवस्था में से एक से तो उसे छुट्टी पानी ही होगी। मैं ही उसे यहाँ ले आई हूँ। इतनी बड़ी कोठी में किस कमरे में क्या हो रहा है यहाँ रहने वाले भी नहीं जान पाते। 8-10 दिन में ठीक ठाक होकर she can go back to her job. मैं समझी नहीं। चंपा उस वाचाल लड़की की गोलमाल बातों को सचमुच ही नहीं समझ पा रही थी। बीमारी क्या है? उसने भोलेपन से पूछा। ओह बीमारी? मयूरी हंसी और कुटिल हंसी ने उसके बचकाने चेहरे की दूधिया मिठास को धो पोंछ कर बहा दिया। बीमारी वही है डॉक्टर जोशी जो हम कुंवारी लड़कियों के लिए कभी कैंसर से भी घातक बीमार बन उठती है। चंपा तिलमिलाकर खड़ी हो गई। आपने मुझे समझा क्या है मिस सेनगुप्त? क्या आपके पिता अपनी कोठी में यही धंधा करवाने डॉक्टरनियों की नियुक्ति करते हैं? Oh don't be silly doc, this is her 16th week, अर्थात एकदम कानूनी घेरे में आती है। अब तो अबॉर्शन लीगलाइज्ड हो रहा है। बम्बई में तो एक ऐसा क्लिनिक भी खुल गया है जहाँ च्युइंगम चबाती जाइए और 3 ही घंटे में छुट्टी पा मज़े में झूमती जामती पिक्चर देखने निकल जाइए। अलास्का में तो और भी कम समय लगता है। तब आप अपनी दोस्त को वहीं ले जाइए मिस सेनगुप्त, मैं जा रही हूँ। ऐसे व्यर्थ के कामों के लिए मेरे पास समय नहीं है। अपनी मम्मी से मेरी ओर से क्षमा मांग लीजिएगा। वो आला उठाकर खड़ी हो गई।
इस कोठी से सहज में ही बाहर निकलना कभी संभव नहीं होता डॉक्टर। मयूरी ने अपने कटे केश के गुच्छे को झटक कर सामने किया और अपनी तिर्यक दृष्टि से चंपा को सहमा दिया। आपके सुडौल वक्ष स्थल पर तमंचा तान कर भी ये काम करवाया जा सकता है डॉक्टर जोशी। मयूरी अलसाई बिल्ली सी शरीर ऐंठती आराम कुर्सी पर पसर गई। दोनों पतली बाहें उसने तकिया सी बनाकर सिर के नीचे रख ली थी। चंपा क्रोध से थरथर कांपने लगी। क्या ये छोकरी उसे बंदिनी बनाने की बात कर रही थी? तब उसकी तेजस्वी शांत जननी भी क्या पुत्री की ही भांति छलनामयी थी? आह, घबरा क्यों रही हो हनी? वो अब एक छलांग लगाकर खड़ी हो गई। मेरी सुंदरी मरीज को देखोगी तो निश्चय ही तुम्हारा हृदय भर आएगा। With milk of human kindness. उसे फिर उसकी असहाय अवस्था में छोड़कर तुम नहीं जा पाओगी स्वीटी। रिनी, यहीं चली आओ स्वीट हार्ट। कमरे का द्वार खोलकर उसने हाँक लगाई। चंपा तेजी से खुले द्वार की ओर बढ़ी। पथ अवरुद्ध किए खड़ी उस शरीरी छोकरी को निश्चय ही एक धक्का देकर गिरा सकती थी, किंतु हाँक के साथ जो लड़की हंसती हुई द्वार पर खड़ी हो गई उसे देखकर फिर वो एक कदम भी आगे नहीं रख पाई। उसके दोनों पैर घुटनों से नीचे अवश होकर रह गए। कुर्सी का हत्था थाम कर यदि वो अपने को नहीं संभालती तो भरभरा के नीचे गिर पड़ती। उसके सामने उसकी छोटी बहन जूही खड़ी थी। दोनों ही के चेहरे एक साथ फक पड़ गए। अरे वाह, मयूरी ठटाकर हंस पड़ी। लगता है आप दोनों एक दूसरे के रूप पर रीझ कर रह गई हैं। लेकिन what a strange coincidence Rini Khan. तुम मुसलमान हो, ये हिंदू, पर जो ना ये जानता हो यदि तुम दोनों को एक साथ खड़ी देख ले तो यही कहेगा कि तुम दोनों सगी बहनें हो। बैठो रिनी, मैं जा रही हूँ। लो, मन भर के अपनी बीमारी की हिस्ट्री डॉक्टर जोशी को समझा दो। अच्छा देखो, शर्माना नहीं। फिर अपनी एक आंख को पेशेवर अंदाज से दबाकर वो हाथ हिलाती चली गई। आमने सामने खड़ी दोनों बहनों ने आंखों ही आंखों में तलवारें खींच लीं। चंपा ने कठोर दृष्टि से छोटी बहन को देखा। कुछ ही महीनों में वो कितनी बदल गई थी। चेहरा ही लंबोतरा नहीं बन गया था। दोनों भौहों को साफ कर खींची गई पेंसिल की रेखा ललाट को और भी प्रशस्त बना गई थी। बचपन में झूला झूलते दोनों बहनों की बचकानी झड़प ने छोटी को नीचे गिरा ललाट पर जो तिरछा दाग बना दिया था और जिसे जिद्दी जूही बड़े कौशल से लगाई गई अपनी बिंदी के अस्तित्व में छिपा लेती थी, वो आज अनावृत था। कटे बाल कंधों पर झूल रहे थे। कानों के जड़ाऊ लटकन, कंठ का हैदराबादी चोकर, बाजू का अनंत और दर्पण जड़ी अंगूठी देखकर लगता था वो अभी अभी नर्तकी की सज्जा बिना उतारे ही हाफती रंगमंच से सीधे उतरकर सुस्ताने बैठ गई है।
तुम यहाँ कैसे आ गई? तुम तो अफगानिस्तान चली गई थी। अपने प्रश्न की कठोर झनक से चंपा स्वयं ही अनमनी हो उठी। अपने मुसलमान प्रेमी के साथ भाग गई उस पितृहंता छोटी बहन का पीला चेहरा देखकर चंपा का हृदय सहसा करुणा से भर गया। यह क्या वही जूही थी? सहसा आगे बढ़कर उसे गले लगा लेने को वो व्याकुल हो उठी, किंतु अचानक वही पुरानी जूही फिर लौट आई। शांत आंखों में फिर वही विद्रोही झलक कौंध उठी। ओह, तुम क्या सोच रही हो, मैं अफगानिस्तान से यहाँ आई हूँ? वहाँ से आए हुए तो मुझे एक अरसा हो गया डियर सिस्टर। वो हंसी, लेकिन I never thought that of all the persons तुम्हें यहाँ देखूंगी। तुम यहाँ कैसे आ गई? उसकी पेंसिल अंकित भवें व्यंग्य से तन गईं। Sengupta has tact, I must say. चुप कर जूही, चंपा का स्वर तीखा होकर फट गया। अर्थी पर पड़े पिता की अधमुदी आंखों की स्मृति उसे पागल बना गई। जिस छोटी बहन को देख क्षण भर पूर्व वो मृत वत्सा गाय सी रंभाने को व्याकुल हो उठी थी, उसी उद्दंड छोकरी को कान पकड़ तमाचा मारने अब उसकी बाहें फड़कने लगी। जिसके साथ मुंह काला कर भाग गई थी, उसने क्या तुम्हें छोड़ दिया? चंपा का क्रोध उसी कनपटी पर फड़कने लगा था। ओह तनवीर, उसने मुझे नहीं छोड़ा दीदी, मैंने उसे स्वयं छोड़ दिया। I hope you don't mind. अपने मर्दाने रामनामी कुर्ते की ढीली जेब में सिगरेट केस निकाल कर उसने सिगरेट जलाकर मुंह में धरी और धूम्रपान की अनुभवी अंदाज से नाक से धुएं की गहन धूम्र रेखा निकालकर उसने छत की ओर उड़ा दी। हनीमून के लिए अफगानिस्तान ही गई थी, पर ना हनी ही हाथ लगा ना मून। पैर पर पैर रखकर फिर वो निर्लज्जता से हंसी। ससुराल का वैभव देखकर एकदम मूर्छित ही हो गई थी री दीदी। क्या आलीशान कोठी थी और सास ससुर की कैसी भव्य जोड़ी। पहाड़ियों में कभी ऐसे सास ससुर जुट सकते थे भला? राम भजो। पूरे 16 नौकर, मेड इन वेटिंग, नीग्रस मैमी, 4 मोटरें, यही नहीं ससुर का अपना निजी हवाई जहाज भी था। कभी अदन जा रहे हैं और कभी पाकिस्तान। पर तीसरे ही दिन मेरी ससुराल की मुरादाबादी कलई खुल गई थी। वो फिर हंसी। एक हंसी ही तो नहीं बदली थी उसकी। जितनी ही बार वो हंसती, चंपा का बचपन उसकी उसी दूधिया हंसी में ओने कोने से छलकता, उसे फिर अतीत की ओर खींचने लगता था। छोटी बहन के अन्याय को वो बिसर कर रह जाती। सास ने मुझे रूबी का 7 लड़ी का हार दिया और ससुर ने मारी आंतोनियत के कलेक्शन से खरीदी गई हीरे की बहुमूल्य अंगूठी। किंतु मेरा अकर्मण्य पति मुझे कुछ भी नहीं दे पाया। उसके विचित्र मित्र एक एक कर मुझसे मिलने आते और मुझे एक से एक दामी उपहार थमा उसे लेकर निकल जाते। रात रात भर मैं उसकी प्रतीक्षा में बैठी रहती। कभी आधी रात को लौटता वो, कभी भोर के धुंधलके में, और मुझे गुड नाइट के कागजी फूलों का गुलदस्ता थमा दीवार की ओर मुंह फेर कर खर्राटे भरने लगता।
मैं कुछ कुछ समझ रही थी कि एक दिन उसी ने मुझे सब समझा दिया। मुझे माफ़ करना जूही, सोचा था तुमसे शादी कर अपनी पिछली ज़िंदगी को भूल जाऊंगा, पर अब देखता हूँ कि जहाँ पहुँच गया हूँ वहाँ से चाहने पर भी मैं अब नहीं लौट सकता। उसकी ज़िंदगी केवल पुरुषों तक ही सीमित थी दीदी। उसके उन्हीं मित्रों को लिखे गए कुत्सित पत्रों की भाषा पढ़कर मेरे घृणा से सिहर उठी। जो पुरुष किसी दूसरे पुरुष को प्रेयसी कहकर संबोधित कर सकता है, वो क्या कभी स्त्री से प्रेम कर सकता है? उसी रात जूही मर गई थी दीदी। रिनी खान का जन्म हुआ था उसी दिन। किंतु तनवीर वाज अ जेंटलमैन, उसने मुझे पूरी आज़ादी दे दी थी। जहाँ जाऊँ, जिसके साथ जाऊँ, उसे कोई आपत्ति नहीं थी। मेरी जेठानी नहीद का मायका पाकिस्तान में था। मेरा विवाह हुआ तो वो पाकिस्तान गई थी। जब लौटी तो व्यंग से हंसकर उसने पहला प्रश्न मुझसे यही पूछा था, क्यों जी, तुम लड़की हो या लड़का? तनवीर मियाँ के दोस्तों के मासूम जनाने चेहरे देख देख कर हमें डर लगता है कि कहीं तुम भी उन्हीं में से तो एक नहीं हो। वही नहीद फिर मेरी दोस्त बन गई। कहती थी, यहाँ सबका यही हाल है बहन, हमारे मियाँ को अफीम की लत है, उनकी लत तो तुम्हारे मियाँ की लत से भी खतरनाक है। धीरे धीरे दिमाग भी ठप हुआ जा रहा है, इसी से हम भी मौज करती हैं, क्यों दिल छोटा करती हो बहन, चलो हमारे साथ। वही मुझे पहली बार नाइट क्लब ले गई थी और वही मेरा परिचय हुआ था गुलशन से। Gulshan the fruit salad girl. ओह, अपूर्व नर्तकी थी गुलशन। माँ थी फ्रेंच और पिता पठान। संगमरमर से तराशी गई मूर्ति सी ही गुलशन सिर से पैर तक केवल फलों से ढकी रहती। वक्ष स्थल पर नाशपातियों की कंचुकी, क्षीण कटी पर अंगूरी पत्रों की मेखला, कंठ में आलू बुखारे की माला, कलाई में अंगूरों के कंकड़। उसके आते ही कमरे की बत्तियां बुझा दी जाती। तांबे के बड़े बड़े कंदील में जल रही मोमबत्ती के धीमे प्रकाश में वो नृत्य प्रवीणा नाचने लगती और उसकी देह परिमल का लोबानी धुआं दर्शकों को बेसुध कर देता। अनोखे वाद्य वृंदों के साथ धीरे धीरे उसका नृत्य गतिशील बन उठता और नाचती नाचती अपनी एक एक रसीला आभूषण तोड़ तोड़ कर दर्शकों की ओर फेंक देती। जिस दर्शक पर उसका वो विषभुजा बाण पड़ता, वो बेचारा पानी भी नहीं मांगता। लोग 200-200 रुपए का टिकट लेकर उसका नृत्य देखने आते। सप्ताह में केवल 2 दिन नाचती थी गुलशन, और उसके वे 2 दिन हम देवरानी जेठानियों की उपस्थिति के बिना अधूरे ही रहते। उसी गुलशन से फिर मैंने उसका बेली डांस सीखा। अफगानिस्तान के उसी नृत्य के अंगूरी आसव में जब अपने लखनऊ के सीखे कत्थक की अंगूरी मिलाकर भारत के प्रसिद्ध होटलों में मैं नाचती हूँ दीदी। Rini Khan the sizzling Sheba, किंतु जिस बेली डांस ने मुझे प्रसिद्ध कर दिया था वही अब मेरी पकड़ से खिसका जा रहा है। इसीलिए तो उपचार की आशा से यहाँ आई थी, पर हाय रे भाग्य। एक लंबी सांस खींचकर उसने दोनों हाथ शून्य में फैला दिए। यहाँ तो सगी बहन ही डॉक्टर नहीं निकल आई। सगी मौसी भला कहीं अपने हाथों। जूही चुप कर, शर्म नहीं आती तुझे? चंपा के ललाट पर पसीना झलकने लगा था। कहती है तनवीर is a gentleman, फिर उसी के पास क्यों नहीं लौट जाती मूर्ख? कैसा ही जेंटलमैन क्यों ना हो तनवीर, क्या वो किसी दूसरे की संतान ग्रहण करेगा दीदी? दूसरे की? और क्या डियर सिस, तनवीर ही मुझे संतान दे सकता तो क्या मैं आज नटनी बनी होटलों में थिरकती? अरे बाप रे बाप। भड़ से अधखुला द्वार खोलकर मयूरी आंधी सी ही कमरे में घुस आई। यहाँ तो डॉक्टर और मरीज बातों से ही पेट भरे जा रहे हैं, उधर हमारी माँ एकदम बौखलाकर हम पर बरस रही हैं कि बेचारी डॉक्टरनी को तू भूखी प्यासी मार देगी क्या? चलिए चलिए आप लोग। क्यों री रिनी, किस मंत्र से तूने इन्हें साध लिया? ये तो किसी को कंधे पर भी हाथ नहीं धरने देती थी। चंपा का चेहरा पूर्ववत गंभीर बना रहा। बिना एक शब्द कहे ही वो धड़धड़ाती सीढ़ियाँ उतर गई। एक प्रकार से दौड़ लगाकर ही वो रिक्शा पकड़ पाई थी। घर पहुंची तो मिनी नहीं लौटी थी। बिना कपड़े बदले ही वो कटे पेड़ सी बिस्तर पर लंबी हो गई। विधाता ने उसे कैसी विषम परिस्थितियों की भूल भुलैया में भटकने छोड़ दिया था। दोनों हाथ छाती पर धरे वो शून्य दृष्टि से छत को देख रही थी। कभी भी बड़ी कोठी की कार उसे लेने आ सकती थी और जैसी चेतावनी उसे दी गई थी उसके अनुसार उसके सीने पर तमंचा तान उससे उसकी सगी छोटी बहन के सिरहाने मास्क लगाकर खड़ी होने को कहा जा सकता था। एक ही उपाय था कि वो रात ही रात कहीं दूर भाग जाए। अरे जोशी, तुम क्या बड़ी कोठी चली गई थी? खाना तो सब मेज पर ही पड़ा है। चांदमनी से पूछा तो कहने लगी, दीदी जय गिया छिलो बुड़कुटी। मिनी आंधी की भांति कमरे में घुसकर उसके पलंग पर बैठ गई। ओ माँ होलो की, चेहरा ऐसा सूखा क्यों लग रहा है जी? अब तक यत्न से रोका गया अश्रुग्रहर चंपा की पूरी देह को कपा गया। मिनी ने लपक कर चिटकनी चढ़ा दी और उसकी सिसकियों से कांपती पीठ पर हाथ फेरती कहने लगी, जोशी ऐसे मत रो, मैं जानती थी कि एक दिन यही होगा। सेनगुप्त कैसा जानवर है मैं जानती हूँ, इसी से मैंने तुम्हें आग्रह भी किया था। एक दीर्घ श्वास लेकर वो फिर रुक रुक कर ऐसे बोलती चली गई जैसे वो कमरे में अकेली ही हो। मेरे वैधव्य का अशौच दूर भी नहीं हुआ था और मैं इसी बड़ी कोठी से ऐसी ही सिसकती लौटी थी। नर व्याघ्र के उस बगनके के आघात को मैं क्या कभी भूल सकती हूँ जोशी? मुझे पता होता कि तुम वहाँ अकेली जा रही हो तो मैं अस्पताल से ही तुम्हारे साथ चली जाती, पर मिस्टर सेनगुप्त तो दौरे पर गए थे, कब लौटे?
चंपा उठकर बैठ गई। मिनी, सेनगुप्त यहाँ नहीं है, मैं तो मिसेस सेनगुप्त के साथ गई थी। तब क्यों रो रही हो जी? चंपा को लगा यदि उसने उसी क्षण अपने हृदय की व्यथा का पात्र किसी के सम्मुख नहीं उड़ेला तो वो पागल हो जाएगी। आरंभ से अंत तक फिर उसने मिनी को अपनी पूरी कहानी सुना दी थी। अपनी सगाई की भी बात वो नहीं छिपा पाई। हृदय की जिस वेगवती उमड़ती धारा को दबाने के लिए उसने अब तक संयम की भीमशिला को टिका कर रखा था, वो अब शिथिल होकर स्वयं ही खिसक गई थी। चाहने पर भी वो धारा के साथ बहे जा रहे रोड़े कंकड़ों की गति को अवरुद्ध नहीं कर सकती थी। सगाई टूटने के साथ जुड़ा जूही का प्रेम विवाह, पिता की मृत्यु, माँ को सैनिटोरियम में दिया गया बुआ का शॉक ट्रीटमेंट, जया की सगाई और जब जूही की निर्लज्ज आचरण की पैरवी कर रही मयूरी सेनगुप्त, सब कुछ उगल कर फिर वो चुप पड़ी रही। मिनी स्तब्ध होकर सब सुन रही थी। कितनी मूर्ख हो तुम जोशी। एक लंबी सांस खींचकर उसने उसी के आंचल से उसके अश्रुसिक्त चेहरे को पोंछ दिया। अपना पता ही जब किसी को नहीं दिया तो फिर दोष भला किसका है? मैं किसी को दोष ही कब दे रही हूँ मिनी, पर मैं अब यहाँ से आज ही भाग जाना चाहती हूँ, आज ही, समझी मिनी? सुनो जोशी, मिनी ने उसका हाथ पकड़ लिया। चाहने पर तुम आज ही बड़ी आसानी से यहाँ से भाग सकती हो। कलकत्ता जाओगी तो तुम्हें सेनगुप्त नहीं छोड़ेगा। उसके गुप्तचर विभाग को मैं जानती हूँ। बोलपुर लाभपुर बस रूट से नानून को पहली बस जाती है सुबह 4 बजे। तुम उसी से पाकुड़ हांस चली जाओ। बैलगाड़ी की 3 मील की यात्रा तुम्हें वहाँ पहुँचा देगी। वहीं के एक पटुआ परिवार की बहू के दोनों बच्चे मेरे हाथ के हैं, उसी के लिए चिट्ठी दे दूंगी। सेनगुप्त परिवार का परिंदा भी वहाँ उड़कर नहीं पहुँच सकता। बेनूपद चित्रकार ही तुम्हें साइंथिया से कलकत्ता पहुँचाएगा। कलकत्ते से तुम सीधी मुंबई चल देना। बम्बई? वहाँ मैं किसके पास जाऊँगी? चंपा के दोनों होंठ अभी भी कांप रहे थे। वही तो बता रही हूँ, आज ही बम्बई से एक सेमिनार का निमंत्रण मेरे एक मित्र ने मुझे भेजा है। वर्ल्ड गायनाकोलॉजिस्ट मीट है। उसे मैं लिखकर सब समझा दूंगी। मैं न सही, तुम ही डेलीगेट बनकर बीरभूम को रिप्रेजेंट कर सकती हो। मिस्टर सेनगुप्त के आने पर मैं कह दूंगी कि डॉक्टर जोशी सीनियर डॉक्टर हैं, उनके वहाँ जाने से आपके अस्पताल की सुख्याति ही होगी। और जब तक तुम लौटोगी मयूरी जा चुकी होगी। अगले हफ्ते ही मयूरी सेनगुप्त जापान जा रही है, यह मुझे ठीक पता है। उसके साथ ही उसकी मित्र भी निश्चय ही चला जाएगी। इस बार तो मैं तुम्हें बचा सकती हूँ, पर अगर तुम लौट कर आई तो शायद फिर नहीं बचा पाऊंगी। रात ही रात में फिर मिनी ने अनोखी सूझबूझ से चंपा को अपनी एम्बुलेंस में ही छिपाकर नानूर पहुंचा दिया था। हिचकोले खाती बैलगाड़ी से उतरकर वो पाकुड़ हांस पहुंची तो उस ग्राम के शमशान के से स्तब्ध सन्नाटे ने उसकी रही से ही चेतना भी हर ली। मुट्ठी भर झोपड़ियों की वो बियाबान बस्ती केवल कुछ कुत्तों के भौंकने से ही मुखरित हो रही थी। मिनी की चिट्ठी हाथ में लिए वह बड़े असमंजस से खड़ी थी कि गायों के रंबाते झुंड को हकाता एक ग्वाला उसे देखकर ठिठक गया।
किसे ढूंढ रही हैं दीदी? अरे बेनूपद चित्रकार का घर ढूंढ रही हैं क्या? आइए आइए, मैं ले चलूं। बेनूपद का गाना मशीन में भरने आई हैं क्या दीदी? वो फिर महा उत्साह से बेनूपद के कंठ की प्रशंसा के पुल बांधाता चंपा को छोटी मोटी झाड़ियों के बीच से ले जाने लगा। आहा, क्या गाता है बेनूपद, आज ही फेरी लगाकर नानूर से लौटा है। पिछले महीने भी कलकत्ते से कई बाबू मशीन में उसका गाना भरकर ले गए थे, हमें सुनाया भी था। बाप रे बाप, हमारे सामने मुंह एकदम बंद किए बैठा है बेटा बेनूपद, और गोल गोल घूमती मशीन अविकल उसी के कंठ का गाना गा रही है। ओहे बेनू, देखो के ऐसे छेन। एक खंजर से द्वार की सांकल खटखटा कर उसने पुकारा और मैली सी जीर्ण लुंगी लपेटे बेनूपद चित्रकर आधा द्वार खोलकर खड़ा हो गया। चंपा ने उसे मिनी की चिट्ठी थमा दी। आसून आसून दीदी। उसने अब चिट्ठी पढ़ते ही पूरा द्वार खोल दिया। आंगन में बिछे तख्त पर चटाई बिछी थी, उसे हाथ से ही झाड़ झूड़ कर वो हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। आप बैठे, मैं भागकर गिन्नी और बहुमा को बुला लाऊं। लड़का आज हाट गया है, आप चिंता न करें, मैं पड़ोस की बैलगाड़ी मांग कर आपको साइंथियाँ पहुँचा आऊँगा। भागकर वो अपनी पत्नी और बहू को बुला लाया। उस स्नेही और दरिद्र ग्रामीण के सरल आतिथ्य ने चंपा की सारी थकान दूर कर दी। दिन भर इधर उधर मेले हाटों में घूम वो बाप दादों के चित्रांकित पटों को दिखाकर गा गा कर ही अपने परिवार का भरण पोषण करता था। किसी पट में परलोक गमन का दृश्य, किसी में भयानक यमदूतों के वराहदंत, किसी में नरक यातना का सजीव चित्रण और किसी में अष्टभुजा की अनुपम छवि अंकित थी। हमारा संप्रदाय बहुत पुराना है दीदी। बेनूपद ने अपने डोरे से बंधा चश्मा उतार कर हाथ में ले लिया। अब तो आंखों की ज्योति भी धीरे धीरे जा रही है, पट ठीक से देख भी नहीं पाता, अंदाज से ही गाता चला जाता हूँ। वैसे हमारे पूर्वज चाणक्य के गुप्तचर थे। वाण भट्ट के हर्षचरित में भी हमारे वंश का उल्लेख है। चंपा चौंक कर उसे देखने लगी। मैली फटी लुंगी, पैबंद लगा अद्धी का कुर्ता, डोरी से बंधी ऐनक, देखने में एकदम अपढ़ गंवार दिखने वाले उस पटुआ के मुंह से बाण भट्ट का नाम सुन चंपा का चौंकना स्वाभाविक ही था। बेनूपद चित्रकर को शायद उसकी यही आश्चर्यचकित मुखमुद्रा गुदगुदा गई। सच कह रहा हूँ दीदी, बाण भट्ट के हर्षचरित में राजधानी प्रवेश के समय हम यम पर्यटकों को देखकर श्री हर्ष अमंगल की आशंका से भयभीत हुए थे। पर आप ना घबराएं, किसी शुभ कार्य के लिए जा रही हैं क्या? जाइए जाइए दीदी, आपका कोई अमंगल नहीं होगा। लक्ष्मी की प्रतिमा हैं आप। हमारा अमंगल अब हमारे ही संप्रदाय को चाट चूट कर खा गया है।
हम क्या अब अमंगली रह गए हैं दीदी? लेकिन बहुत दिनों बाद उस यम पर्यटक का वो विचित्र प्रश्न स्वयं ही चंपा के कानों में गूंज उठा था, किसी शुभ कार्य के लिए जा रही हैं क्या? आप शायद पैदा भी नहीं हुई होंगी, तभी मैंने बर्दवान से काव्य तीर्थ की परीक्षा पास की। एक संस्कृत पाठशाला में नौकरी भी जुट गई थी, पर हमारे संप्रदाय की प्रथा भी विचित्र है। हिंदू होकर भी हम रोजा रखते हैं। यही किसी ने एक दिन पंडित मोशाय से कह दिया। आग बबूला होकर मुझे सरहद से बाहर खदेड़ गए। बोले, मलेच्छ, यम पर्यटक होकर देववाणी को कलंकित करने यहाँ आया है। बस तब से फिर पटुआ बनकर गाता हूँ। एक ही दिन का परिचित वो पाकुड़ हांस का चित्रकर फिर उसे स्वयं ही बड़े यत्न से कलकत्ता पहुँचाया आया था। चंपा की गाड़ी छूटने तक बेनुपद ने उसका साथ नहीं छोड़ा। गाड़ी चली तो वह दोनों हाथ जोड़कर ऐसे खड़ा हो गया जैसे किसी देव स्थल के खुले पटों से किसी देवमूर्ति की वंदना कर रहा हो। दीदी, भाग्य अच्छे थे जो बेनुपद चित्रकर को घर बैठे ही माँ लक्ष्मी दर्शन दे गई। अब नया पट बनाऊंगा तो मूर्त का रूप एकदम आपका ही नक्शा लेकर स्वयं छिटक पड़ेगा। कत्थे तंबाकू से सने दांतों की कत्थई बत्तीसी दिखाकर वो फिक्र से हंस पड़ा। जब लौटना हो तो दीदी इस सेवक को सूचित करना न भूलें। दास आपको लेने खुद सियालदह तक अपनी बैलगाड़ी हाँक लाएगा। बंबई की गाड़ी में बैठते ही चंपा को अपनी बचकानी योजना के खोखलेपन का आभास हुआ। कैसी मूर्खता कर बैठी थी वो। उतनी बड़ी सेमिनार में जहां भारत के एक से एक गुणी अनुभवी विशेषज्ञ उपस्थित रहेंगे, वहां वो क्या कहकर अपना परिचय देगी। ये ठीक था कि मिनी ने अपनी सखी डॉक्टर सौदामिनी पाटिल को अपनी लंबी चिट्ठी में उसका पूरा परिचय दे दिया था। यही नहीं, सौदामिनी का फ़ोन नंबर भी लिख दिया था कि वीटी पहुंचते ही फ़ोन करने पर वो स्वयं गाड़ी लेकर उसे अपने साथ ले जाएगी। फिर भी चंपा का कलेजा बुरी तरह धड़क रहा था। कॉरिडोर वाले सकरे दो बर्थ के उस कूपे में वो अकेली ही रहेगी, ये जानकर उसे प्रसन्नता ही हुई थी। मन की जैसी अवस्था थी उसमें उसे ऐसे ही एकांत की कामना थी। चिटकनी बंद करने की दो एक बार चेष्टा की, लगता था जाम हो गई थी। हार कर वो चादर बिछाकर लेट गई। तेज गति से भागी जा रही गाड़ी के हिचकोलों से ही शायद उसकी आंखें स्वयं मुंदी जा रही थीं, किंतु अनिंद्रा अभी भी अभ्यास बनी चिरंतन रूप से उसके पलकों पर जमकर बैठी थी। चेष्टा करने पर भी वो कई रातों से सो नहीं पाई थी। इसी से आंखें अंगारे सी दहक रही थीं। बैरा द्वार खटखटाकर खाने के लिए पूछ गया, पर उसे भूख नहीं थी। सिर दर्द से फटा जा रहा था। नाड़ी की गति देखकर वो समझ गई कि उसका ये सिरदर्द अनिद्रा या चिंताजनित नहीं है, उसे तेज बुखार ही जकड़ रहा है। चादर मुंह तक खींचकर उसने शरीर की कंपकपी को दबाने का व्यर्थ प्रयास किया। तब क्या वीरभूम का कुख्यात मलेरिया ही उससे लिपट गया था।
स्वयं अपने ही देह ताप से उसकी पसलियां झुलसने लगी। आंखों से बह रहे विवशता के आंसू खौलते जल की उष्णधार की भांति उसके कपोलों को दग्ध कर उठे। ऐसे ज्वर में उस सर्वथा नवीन परिवेश में एक अनजानी महिला का आतिथ्य स्वयं ही आंचल फैलाकर मांगना था। स्लाइडिंग द्वार की खसखस सुनकर वो जान गई कि उसके कूपे का एकांत अब सुरक्षित नहीं रहा था। एक प्रकार से वो पदचाप उसे आश्वस्त ही कर गई थी। चलो एक से दो तो हुए, कहीं तेज बुखार ने एकदम बेहोशी कर दिया तो एक घूंट पानी पिलाने वाला तो कोई जुटा। जूतों की खटपट, सामान की खसर पसर, कुली की बहस के बीच चंपा की बुझाई गई बत्ती फिर से जली और बुझ गई। वो जानबूझकर ही चादर से मुंह ढांपे पड़ी रही। शरीर की कपकपी अब उसकी बत्तीसी कटकटाने लगी थी। लज्जा से वो दोनों हाथों से दुखता जबड़ा दबाए मुर्दा सी पड़ी थी। कर्णशूल की असह्य यंत्रणा उसे रह रह कर तड़पा रही थी। उधर उसके सहयात्री ने डिनर का ही ऑर्डर नहीं किया, गटगटा कर कुछ पेय घुटक अपने तृषार्त कंठ को भी सिक्त कर लिया था। सेनगुप्त के कठोर चेहरे की स्मृति चंपा को उस अंधेरे कूपे में कल्पना का निशाचरी मुखौटा लगा अपने वराह दंतों की झलक से त्रस्त करने लगी। बैरा के जाते ही उस व्यक्ति ने खींच खांच कर अर्गला चढ़ा दी थी। चंपा चिटखनी की उस खटक से और भी भयभीत हो गई। कुछ ही दिन पहले मिनी ने ही तो उसे बताया था कि कैसे एक बार ऐसे ही डबल कूपे में एक मदमत्त फौजी उसका सहयात्री बन बंडेल जंक्शन पर रात के 12 बजे भीतर घुस आया था। फिर बत्ती बुझने से पूर्व जिस नम्र शिष्ट सौम्य सहयात्री ने विशुद्ध अंग्रेजी में मिनी से धूम्रपान की विनम्र अनुमति मांग उसे अपने सभ्य आचरण से प्रभावित कर दिया था, वही बत्ती बुझते ही किसी असिलोमा दैत्य की भांति उसकी चादर खींचने लगा था। वो तो साहसी मिनी ने बिना कंडक्टर को बुलाए ही अपनी पुष्ट हथेली के 3-4 तमाचों से ही उसकी सारी विस्की उतार कर रख दी थी। कहीं ये भी तो ऐसा निकला तब। तीव्र ज्वर में बेसुध हुई जा रही संकोची भीरु चंपा क्या चीख भी पाएगी? कमरे की बत्ती बुझाकर अब उसके सहयात्री ने नीली बेडलाइट जला दी थी। उसके कूपे में आते ही जिस तीव्र सुगंध से चंपा के नथुने फड़क उठे थे वो और भी तीव्र हो गई। चादर से मुंह ढांपे रहने पर भी ज्वर में अचेत प्राय पड़ी चंपा को लगा कि उसने किसी फ्रेंच परफ्यूम की स्प्रे से पूरे कूपे में बड़े औदार्य से छिड़काव कर दिया है। थोड़ी ही देर में उसकी गहरी श्वास प्रश्वास के सधे उतार चढ़ाव से चंपा जान गई कि वो सो गया है। धीरे से अपनी चादर हटाकर उसने देखा उसका सहयात्री उसकी ओर पीठ किए सो रहा था। बैठते ही चंपा पीठ की असह्य पीड़ा से तड़प उठी। लग रहा था किसी ने आग में लाल लाल तपाया तीखा भाला ही उसकी रीढ़ की हड्डी में भोंक दिया है।
कंठ सूख कर जीभ तालू से चिपक गई थी। प्यास से व्याकुल होकर वो इधर उधर देखने लगी। सहसा सहयात्री के सिराने धरे खाकी फ्लास्क पर उसकी दृष्टि पड़ी। हाथ बढ़ाते ही वह उसे लेकर अपनी प्यास बुझा सकती थी, किंतु वो यदि जग गया तो क्या सोचेगा? एक बार पूछना ही उचित होगा। सुनिए, उसने कहने की चेष्टा की तो लगा सड़सी से किसी ने उसका जबड़ा जकड़ दिया है। एक पल में ही अपने घातक रोग की भयावह वास्तविकता उसके अनुभवी चिकित्सक चित्त को त्रस्त कर गई। 10 दिन पूर्व माँ के लिए काटे जा रहे एप्पल जूस के टिट की तीखी धार ने उसकी अंगुली काट दी थी। छलछला कर रक्त की बूंद माँ के बिस्तर पर टपकी तो घबरा कर उठ बैठी थी। अरे हाथ काट लिया क्या? कुछ लगा ले, लाला मैं पट्टी बांध दूँ। कौन सा ऐसा घाव है मम्मी, ठीक हो जाएगा। उसकी वही लापरवाही क्या आज धनुष की भांति उसकी रीढ़ की हड्डी को ऐसी निर्ममता से तोड़ने लगी थी? मृत्युशैया पर असहाय पड़ी जननी की करुण आंखें उस अनचीनी मां नगरी के किसी अस्पताल की मॉर्चुरी में पड़ी स्वयं उसकी अनक्लेम्ड मृत देह और उस रोग की भयावह यंत्रणा जिसे उसे अंत तक चैतन्यावस्था में रहकर भी भोगना होगा। प्रकाश की किरण भी जिसकी प्राणांतक वेदना को असह्य बना देगी। ओफ, वो भय से सिहर उठी। कंपकपी का वही झटका उसे फिर मरोड़ गया। उसकी दबी चीख से चौंक कर उसका सहयात्री हड़बड़ा कर उठ गया। अधटूटी नींद के धुंधलके में ही उसने स्विच ढूंढने की चेष्टा की। फिर उसी नीली बत्ती के फीके प्रकाश में बड़े संकोच से उस ऐठी जा रही देह के सिराने खड़ा हो गया। क्या आपकी तबीयत ठीक नहीं है? नम्र स्वर में उसने पूछा। सिसकियों से कांपती चादर से ढकी वो देह सड़क पर बाजीगरी का तमाशा दिखा रहे किसी बाजीगर के जमूरे की सी चादर से ढकी कटी रहस्यमय देह की बात तड़पने लगी। वो झुका, दोनों हाथों को क्षीण कट के नीचे डालकर उसने उस कांपती देह को उलट दिया। चादर हटी और चेहरा देखकर वो ऐसे सहम कर पीछे हट गया जैसे किसी फन उठाए तक्षक पर उसका पांव पड़ गया हो। जिसे एक ही बार देखकर उसने कभी सहचरी बनाने का निश्चय किया था, जिसकी विशाल रसवंती आंखों ने पहली भेंट में उसे एक अनोखी मोहक शक्ति से निमंत्रित कर दिया था, वही आज शंख की भांति श्वेत असहाय पड़ी उससे दया की मूक याचना कर रही थी। मधुकर एक बार फिर उस निर्दोष सुकोमल मुख रेखाओं को देखकर मुग्ध हो गया। एक पल को निश्चल आंखें खुली, तब क्या उन सुंदर नयनों की निर्जीव निश्चलता ने ही उसे पहचान लिया था? चंपा का शरीर फिर ऐंठने लगा। लग रहा था तीव्र ज्वर की तपन से तड़पती लड़की असहाय और भयंकर अवस्था से छुटकारा पाने की प्राण प्रण से चेष्टा कर रही थी। क्या हो गया? कहाँ दर्द है? मुझे पहचान रही हो चंपा? मैं हूँ मधुकर। वो हंसने की चेष्टा करता एक कदम आगे बढ़ा, किंतु चंपा की उन्मादिनी दृष्टि देखकर उसकी हंसी होठों में ही सूख गई। कंप की वही लहर चंपा की दुर्बल देह को फिर झकझोर गई। तीव्र आंधी के वेग से दोहरे हो गए मेत के लचीले पेड़ सी ही दूरी होकर वो नीचे लटक गई।
मधुकर ने लपक कर उसे न थाम लिया होता तो वो शायद नीचे गिर पड़ती। मधुकर ने उसी की बर्थ पर बैठकर उसकी अंगारे सी दहकती देह को थाम लिया। चंपा भयभीत दृष्टि से उसे देख रही थी। उसके अंग अंग में शूल चुभ रहे थे। उसे ये भी नहीं सूझ रहा था कि वो कहाँ है। लगता था जन्म जन्मांतर की तापसी सहसा उन्मादिनी बन गई है। लुप्त प्राय चेतना के बीच भी वो अपने हृदय की विचित्र धड़कन को स्पष्ट रूप से सुन रही थी। कहाँ गया उसका भय, उसकी विवशता? रोम रोम को ये कैसी आनंदमय चेतना सहसा उज्जीवित कर उठी थी। चंपा ने एक बार फिर आंखें खोली। अपने तप्त ललाट पर धरे उस हाथ को बड़े अधिकार से समेट अपने धड़कते हृदय पर दबाकर फिर आंखें बंद कर लीं। मृत्यु, मृत्यु, मुझे अब तेरा भय नहीं है। देखती नहीं, एक आनंद में आमंत्रित अधीनता के बंधन ने मुझे निर्भय कर दिया है। पीड़ा से ऐंठी देह मधुकर की बाहों में शिथिल होकर शांत पड़ी रही। रोग पहचानने में मधुकर ने भूल नहीं की थी। इतना वो जान गया था कि विधाता ने चंपा को उसकी बाहों में भरने को ही लौटाया है। टिटनेस की इस अवस्था में उसका बचकर निकलना एक प्रकार से असंभव था। बंबई पहुंचने में अभी 1 घंटे की देर थी और पल पल का विलंब ही उस रोग को असाध्य बना सकता था। इसी से जब वो आधी रात को दक्ष यज्ञ से सती की मृत देह लटकाए रुद्र शिव के रूप में ही अपने फ्लैट की घंटी बजाकर खड़ा हुआ तो उसका पहाड़ी नौकर केसर सिंह स्वामी की लाल लाल आंखें देख भय से सहम 2 कदम पीछे हट गया था। हे भगवान, आज एक कैसा मुर्दा लटकाए घर लौट आया है उसका सिर फिरा साहब। क्या बात हो गई साहब, ये कौन है ये? उसने पूछा तो मधुकर झुंझला उठा। तू बहस मत कर, जा जल्दी से फ़ोन कर, एम्बुलेंस बुला, अभी अस्पताल ले जाना होगा। उसी रात को वो फिर चंपा को लेकर अस्पताल चला गया। 15 दिनों तक निरंतर मौत से जूझ कर ही वो उसे यम द्वार से लौटा पाया। चंपा की चेतना एक क्षण को भी विलुप्त नहीं हुई थी। यही तो उस विचित्र रोग की विशेषता थी। रोग मुक्त होकर भी वो एक शब्द अब तक न बोली थी। फिर भी जितनी ही बार वो अपनी गाय की सी स्निग्ध दृष्टि से मधुकर को देखती, वो अपने धड़कते हृदय की धड़धड़ को कनपटी पर बजते हुए सुनने लगता। आज तुम्हें छुट्टी मिल गई है, 5 बजे घर चलेंगे चंपा। उसने बड़े उत्साह से भूमिका बांधी, पर चंपा अपनी उसी रहस्यमयी चावनी से उसे व्याकुल कर गई। उस दृष्टि में व्याकुलता थी या आनंद। मधुकर उसे अपनी बांह का सहारा देकर कार में बिठाने लगा तो वह संकोच से हटकर खिड़की के पास बैठ गई। लिफ्ट से उतरकर वो फिर किसी पालतू बिल्ली की भांति चुपचाप मधुकर के पीछे पीछे चलती उसके बताए कमरे में जाकर पलंग पर लेट गई। लगता था बीमारी ने उसके सोचने, समझने, बोलने, बहस करने की शक्ति का आमूल विध्वंस कर दिया है। मानसिक रूप से अपूर्ण, अपरिपक्व किसी मंगोल शिशु की ही सी उसकी वो अटपटी चाल देखकर मधुकर मन ही मन भयभीत भी हो गया था। तब क्या संभव था कि उसकी आकस्मिक बीमारी उसके मस्तिष्क को विकृत कर गई थी? ऐसा तो इस रोग में कभी नहीं होता। यदि आरोग्य हुआ तो संपूर्ण आरोग्य ही होता।
पर न वो किसी प्रश्न का उत्तर ही देती थी, न स्वयं कुछ प्रश्न पूछती थी। दूध, सूप या फलों का रस केसर सिंह लाकर रख जाता। मधुकर उससे पीने को कहता तो आज्ञाकारिणी बालिका की भांति प्याला मुंह से लगा एक सांस में घुटक जाती। खाली प्याला फिर बड़ी देर तक उसके हाथों में ही रह जाता। चंपा, लाओ प्याला मुझे दो, मैं रख दूँ। मधुकर कहता तो वो ऐसे चौंक उठती जैसे किसी ने गर्म सलाख से दाग दिया हो। एक कमरे के उस फ्लैट में मधुकर अब जाफरी में सोता था। चंपा को अस्पताल से आए 3 दिन हो गए थे, किंतु उसकी रहस्यमयी चुप्पी अभी भी पूर्ववत थी। रात को उसे दवा खिलाकर मधुकर को एक मरीज देखने जाना था। जब लौटा तो वो सो चुकी थी। डरते डरते मधुकर ने पर्दा उठाकर झांका। वो गहरी नींद में सो रही थी। सुडौल बांह का तकिया बन जाने से ब्लाउज ऊपर उठ गया था। वक्ष पर पड़ी सोने की चेन स्वर्णिम फेनिल तरंगों सी उठ उठ कर गिर रही थी। चादर खिसक कर पैरों के पास पड़ी थी। उसके रूप की अज्ञात छटा निद्रावस्था में द्विगुणित होकर पूरे कमरे में फैल गई थी। अंग अंग की उस अपूर्व गढ़न को वो एकटक देखता रहा। फिर उसने विमूढ़ विकंपित हाथों से उसे चद्दर उड़ा दी। जिस रत्न को उसने कभी सामान्य असावधानी से गंवा दिया था, विधाता आज स्वयं ही उसे महा औदार्य से लौटा गया था। कौन? क्षीण स्वर में पहली बार पूछे गए उस प्रश्न ने मधुकर को उन्मत्त कर दिया। उसका लुप्त प्राय साहस सहसा जागृत हो गया। वो आगे बढ़ा। मैं हूँ चंपा, डरना नहीं, मैं जाफरी में सोया हूँ। वो उसके कानों के पास झुका और उस अक्षत कौमार्य की मादक सुगंध महुआ की मधीली पुष्पगंध सी ही उसे मत कर उठी। शत्रु बना पुष्पधन्वा अपने धनुष की डोर कान तक खींच चुका था। पंचदशी की ध्योत चंद्रिका में मोती से उजले कर्णफूल की गुलाबी आभा उसके अधरों को चुंबक सा खींचने लगी। चंपा, उसके स्वर में भौरे की सी गुनगुन सी मिठास स्वयं उतर आई। सोचा था तुम्हें बाजे गाजे के साथ ही एक दिन यहाँ लाऊंगा, पर तुम स्वयं ऐसे चली आओगी ये मैंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था। चंपा चुपचाप पड़ी थी। उसके किसी भी अंग में जैसे चेतना नहीं बची थी। केवल उसकी श्रवणेंद्रियां ही उस अमृत वृष्टि से सिंचित हो रही थीं।
कहानी का शेष व अंतिम भाग अगले भाग यानी अंतिम भाग में सुनिए।